कि तो हेलो कि एवरीवन और वेलकम टूधा ओंलाइन च्लासेस और जैसे कि आप सभी जानते हीं कि लास्टेंड हम लोग हुए कि यहां जो फ्यूज़ीन वाला पार्ट प्रोटरप्लास्ट का वह कम्पलीट कर लिया है फ्यूज़ीन का सेलेक्शन कैसे होता है selection of hybrid cells भी हम लोगों पढ़ चुके हैं जिसमें biochemical method, visual method और cytometric method ये तीन methods के द्वारा हम किस प्रकार से अपने fused protoplast को select कर सकते हैं ये भी हमने देख लिया आज हमें आप लोगों को पढ़ाने वाली हूं साइबरीट के बारे में जब मैंने आप लोगों का protoplast स्टार्ट किया था तो प्रोटोप्लास जब स्टार्ट किया था तो मैंने आप लोगों को सपन्स के बारे में भी बताया था कि सब्सक्यूराइब किसे बोलते हैं तो आप लोगों को याद होगा अगर ईहा और मैं फिर से एक बार इसे बता देती हूं कि हम साइब रिडाइजेशन किस चीच के लिए यूज किये थे साइब रिडाइजेशन थे यूज किये थे जब हम एक नॉर्मल प्रोटो प्लास्ट को एक ऐसे नॉर्मल यह हमारे नॉर्मल DMP ठीक है स्ट्राइजर नहीं है इसके उपरी कवरिंग में तो यह नॉर्मल प्रोटोप्लास्ट है और दूसरे दरफ हमारा एक ऐसा प्रोटोप्लास्ट है जिसमें नुक्लियस नहीं है एक नॉर्मल प्रोटोप्लास्ट है जिसके पास नुक्लियस है और एक आपका इनुक्लियेटेट प्रोटोप्लास्ट है जो की कैसा प्रोटोप्लास्ट है प्रोट प्रोटोप्लास्ट बनाते हैं तो वो बनने वाला जो प्रोटोप्लास्ट होता है उसे हम साइब्रिड कहते हैं ठीक है उसे हम क्या कहेंगे hybrid और इस पूरी process को हम लोग क्या बोलते हैं ये जो process हो रही है उसे हम बोलते हैं hybridization कि ये जब मैंने आप लोग की class start की थी protoplast के बारे में पढ़ाना तब हम लोगों ने पस्तेड़े जिम इंट्रोपड़े थे तब हम लोगों ने छोटा सा डिसकुशन इसके बारे में किया था हम इसी के बारे में ही आज डील करके अच्छे से फोकस करके पढ़ने वाले हैं तो साइब रिट्स की अगर बात की जाएं तो साइब रिट्स क्या हैं तो साइब रिट्स यह दिसाइट अपलास्मिक है बड़िट्स वेर दन्यूकलियस इस टिराब इस्वर्णी वन पैरेंट साइटो प्लास्मिक है बरीड देखो प्लांट वाइट इस में फिर प्लांट से रिलेटेर्ट जब रूब लोग बाय टेक्नोलोज में पढ़ते हैं तो बहुत सारे नाम आते हैं इन सभी नामों को याद रखना एक बहुत बड़ा टिफिकल डास्क होता है लेकिन हम लोगों को याद रहेगा चीजें तब जब हम टर्म्स को समझेंगे जिसे देखो साइब रिट्स या इन्यूक्लियेट प्रोटोप्लास् जालविक हैं खरोद को यह आधि फुर्टोप्लास्मिक हाइब साइबरीट को ही बोला जा रहा है अग यह इस आइडोप्लास्मिक हाईबरीट क्यों बोला जा रहे हैं साइबरीट को आप तो बोलेंगे कि मैंड़ मभी तो अपने यह बता है साईवरीड और थायञाव होते हैं जो नॉर्मल एक प्रोटोप्लास्ट और एक है ने मुत लेटसे मिलकर बनता है जो नया प्रोटोप्लास्ट तो साईबte से देस साइटो प्लाज्मिक हैरए उसका ही नाम है दूसरा नाम है उसका हूट ही के जैसे की आप लोगों का एक नीकने मुत और एक लींब होता है वैसे ही साइजरी और साइट फ्लाज्मिक क आयुई उसलिए बोला जारह है इसे रीजन यहां पर साइटो प्लाजमिक का रीज बोलने का रीजन यहां पर यह है क्योंकि अगर आप नोटिस करें तो यहां पर जो नुक्लियस है वो सिर्फ एक पेरेंट से मिल रहा है उसे और फीमेल का जoug क्रोस होता है तो बेबी हो दी वोता है डॉटर होती पसितवार दॉटर वन्ते ये तो पता था लेकिन आप एक माता में क्या है एक पेरेंट में नुदियस नहीं है यह चीज को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए इसका नाम साइटो प्लाज्मिक हाइबरिट कहा गया है जहां पर जो न्यूक्लियस है वो सिर्फ केवल एक पेरिंट से आपको प्राप्त हो रहा है और जो साइटो प्लाज्म है वो दोनों से प्राप्त हो रहा है साइटो प्लाज्म किसे बोलते हैं आपका ये कोशिका है कोशिका के अंदर नूक्लियस है नूक्लियस के बाहर और कोशिका के अंदर मतलब यहां पर जो लिक्विट भरा होता है इसे हम क्या बोलते हैं साइटो प्लाज्म बोलते हैं यह मैंने आप लोगों को एक बार और क्लियर किया था बताया था इसके बारे इसलिए इसंटा प्ल deve bottles being hybrid कहा जाता है अघा है और इन शॉट फोर में is uh IB कहा जाता है ठीक है इसमें जो प्रोसेस चलती है जिसमें एक नॉर्मल पřोट उस्टें ले यह जो प्रोसेस है हमारी इस प्रोसेस को हम सवेР डाइसजंद की प्रक्रिया कहते हैं इस पिनॉमिनों को सवेड़ाइज़ेशन कहते ठीक है अब आगे देखते हैं इस में इसों करने के लिए किन-किन चीजों का ध्यान रखना होता है कभी भी याद रखेंगे आपका कभी भी अगर साइब्रिडाइजेशन की प्रोसेस हो रही है तो साइब्रिडाइजेशन यह साइब्रिड का प्रोडक्शन करवाना है हम लोगों को साइब्रिड बनाना है तो कभी भी इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि हम लोगों को दो ऐसी प्रजातियों के प्रोटोप्लास्ट को लेना है जो डिफरेंट डिफरेंट हो अर्थात ऐसा कि अगर आप एक गुलाब का ले रहे हैं प्रोटोप्लास्ट हो एक आप गेंदे का ले लीजिए तो सुरूप कीहा किसका निर्मान होगा सάइब्रीट का निर्मान होगा हुगा थिक है तो फाइले जनेके क resultado से मतलब परनिप्लीट फाइले चेंच रूप से मतलब उननके आकार और प्रकृति में चेंगे वह वह फाईलोजनेके करम से जो दो and somatic incompatibility check channel many a times production of full place the hybrids through fusion of protoplast of distantly related higher plants which is rather difficult due to in instability of the two dissimilar genomes in a common cytoplasm अब जब पुराने जमाने में क्या होता था जब कभी भी हम लोगों को एक अच्छा hybrid बनाना होता था तो हम क्या करते थे hybrid कैसे बनाते थे पहले के मिलता था तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी साइंटिस्स लोगों को और है जो प्लांट ब्रीडर्स रहते थे जो ब्रीडिंग करवाने का काम करते थे उनको भी बहुत इशू होते थे जब वो अलग-अलग प्रजाती के पौधों के Πोटो प्लांस्ट को ले कर वो क्या करवाते थे फ्यूजब करवाते थे तो शूजन नहीं हो पाता था यह होता था था बहुत मुश्किल से था और हो भी जाता था अगर इच्छे से तो वह सक्सरات अच्छा नहीं की सोमैटिक इनकॉम्पैटिबिलिटी इसके लिए एक वर्ड यूज किया गया सोमैटिक इनकॉम्पैटिबिलिटी क्यों इनकॉम्पैटिबल मतलब नहीं जम रहा है दोनों का अब गुलाब के पौदे का आप गेंदे के पौदे से कराएंगे तो गुलाब दिखने में अलग है कलर अलग है पती का शेप अलग है गेंदा सेम तू सेम नहीं है दोनों तो यह incompatibility है दोनों में ठीक है Somatic incompatibility बोलते हैं Somatic incompatibility होने की वज़े से क्या होता है था कि बहुत डिफिकल्ट होता था चीजी अगरा दोनों अलग-अलग प्रजाती के सुमेटिक इंकम्पाटिबल स्पीशिस को ले रहे हैं चुकि एकदम डिफरेंट डिफरेंट है एक तरह अगर माली जब धतूरा जो आप पूजा करते हैं तो शिवजी में जो चड़ाते हैं उसे दाटूरा है दधराइक आप करवा सकते ही क्या हाईशी बना सकते है दाटूरे और रोस का मिला कर नहीं ना नहीं होता था लेकिन आख के डे Oldham ट्राइउट हो कर सकते हैं भरे सकस्सेस नहूंبلिकन हम कर सकते हैं एसा पहले तो हम कर भी नहीं सकते थे सोचने अब सोच भी नहीं सकते थे तो यह कैसे हुआ यह सो मैटिक इंकमपैटिबिलिटी की प्रॉब्लम होती थी बहुत की दोनों इंकमपैटिबल हैं तो कैसे होगा तो हाइबरिट सपाइट सो मैटिक इंकमपैटिबिलिटी में एग करवा दिए दोनों का किसका करवा दिये चलो रोस का करवा दिये हम किस से merigold से में लेकिन जो क्रॉस होने के बालत जो हाइब्रीड बना वह कैसा हाइब्रीड बनता था की कि एक तो उसमें development नहीं होता था कि अने इस प्रफ्रक्चिरल जो है त्रक्चेर जो है कि स्ट्रक्चर रह broken सहीं स्ट्रक्चर रही आता है तो लो स्ट्रक्च रह स्ट्रपनेंट lle लो डेवल्वप्मेंट ऐन आपके तो क्या फैदा हुआ पॉस्या करंद कर केंदा कोई फाया नहीं हुआ तो यह बहुत बड़ा चैलेंज था प्लांट व्रीडर्स के लिए साइंटिस्ट लोगों के लिए कि हम क्या करें अब कि हम इतना सब चीजें तो कर रहे हैं बट हमको सक्सेस नहीं मिल पा रहा है तो क्या करें उसके लिए कि तो कुछ जेनरेशन के बाद कुछ समय के बाद जो है और रिसर्च हुए प्राक्टिसेस किये कुछ साइंटिस्ट लोगों ने कि कुछ तो इसके लिए करना पड़ेगा हे तो तो कि सोचा गया है कि एक काम करते हैं ये जो सोमैटिक इनकंपैटिबिलिटी है वो क्यों आती है अब जो आपका रोज है वो मेरी गोल्ड से डिफरेंट कि रोज में अलग जीन से और मेरी गोल्ड में अलग जीन से यह तो हमको पता है अब मैं और नमन इसलिए अलग अलग है मेरा जीन और मेरा मेरा डियन अलग है राइट इसलिए हम दोनों अलग है हम दोनों के प्रोटोप्लास्ट का जैसे माल और जीन्स और डीने अलग हैं तो साइंटिंस लोगों ने सूचा क्यों ना इनके जीन्स है इनमें जो incompatibility पाई जारी है उनको थोड़ा सा उनके लिए कुछ करते हैं तो शायद कुछ करने से कि फ्यूजन हो जाए और फ्यूजन हो जाए तो अच्छा फ्यूजन हो अच्छा रिजल्ट भी मिले ठीक हैं तो इनके जीन्स को अटाना गुलाब के वह जीन को अटा देना जो कि एकदम डिफरेंट है वह क्या था बहुत लंबी प्रोसित थी जो बहुत टाइम बाद ही हो सकती थी और बहुत एडवांस तरीके से हो सकती थी पहले के जमाने में पॉसिबल नहीं था ऐसा अभी तो फिर हुआ है तो साइब रिजेशन यूज्टे जालन और साइब रिजेशन डिउ तूधिस लिमिटेशन इंसे मैं इसी समय तो इन कमपेटिबिटी और इसन करवाने में भी और प्रोब्लम होती थी सवेटी में इसको बोलते हैं जब हम दो अलग अलग प्रजाती के प्रोटप् इसलिए क्या किया गया साइबरिडाइजेशन करना स्टार्ट किया गया जिसमें साइबरिडाइजेशन में ऐसा प्रोसेस रखा गया कि एक तरफ ऐसा प्रोटोप्लास्ट रहेंगे जो नॉर्मल रहेगा और एक तरफ ऐसा प्रोटोप्लास्ट लेंगे जिसमें न्यूक्लिय ही नहीं रहागा क्यों क्यों नहीं रहागा न्यूक्लियस क्योंकि जो भी फंडा है जो भी प्रॉब्लम हो रही है जो भी दिक्कत हो रही है वह जीन के तरफ से डियने के तरफ से हो रही है तो एक काम ने क्या कर दिया कि starter ओर जीन技 वाला Parts 除ill अगिसे यह प्रोतो फ्रास्ट अनॉनल वाला तो छीาง से देखेंगे यह प्रोतो प्रास्ट इंगल्न यह चारतें सबंऻोह कॉसें अब भी में जुणों को क्रोंस करें वह साइटो ज्म आज में लगा लेकिन नुग्लियर सिर्फ एक का यह तो फिर को प्रॉबलम ही नहीं होई यूज दोनों के डी ने मैच नहीं हो पाते थी ना विद्न को डीने को मैच नहीं कर पाते थे इसलिए आयसे सिर्फ एक का रिषू अधिया दूसरी का डीने हमे थाधिया है कि दूसर डीने भी हम लेंगे फैसे हो सकता मेरे को भी आना अमेरे को भी आना है बोलके तो फिर हमने सिर्फ एक का डिये ने यूस किया वो कैसे किया हमने एक प्रोटो प्लास का न्यूप्लिया सी निकाल दिया जिसे प्रब्लम ही ना हो कुछ तो यह hybridization की प्रोसेस ने जन में लिया क्योंकि स्वाइटिक hybridization कराने में प्रॉब्लम होती थी यह hybrid नहीं बना पाते थे हम लोग ठीक है तो इस hybridization की methodology क्या है methodology देखते हैं थोड़ा सा कि अब कि step by step अगर देखा जाए इसकी प्रोसेस को तो पहले तो आपको प्रोटोप्लास्ट की जरूरत है एक अच्छा प्रोटोप्लास्ट यह स्वस्त पौधे का प्रोटोप्लास्ट जो है आपका कैसा होना चाहिए उसे देखते हैं कि सबसे पहला जो है वो क्या लिखेंगे वो क्या बताया चाहरा है कि दो प्रोटोप्लास्ट अब शाइटोप्लास्म डोनर स्पीशीज और इराडियेटेटेड विद एक्सरे और गामारेस इराडियेटेड यहां पर जो वर्ड यूस किया है इसका मतलब मैं आपको बता सबित देती हूं एक सकेंड हम लोग क्या करेंगे जो प्रोटोप्लास्ट वो प्रोटो प्लास्ट हमआराभ जिस से हम्लुआ को क्या लिए साइट ओपलास्म डीन है साइटोप्लाज्म तो दोनों प्रोटोप्लाज्म की संख्या ज्याधा रहेगी मतलब जो मात्रा है जो क्वांटिटी साइटोप्लाज्म की देट विल भी हाई ठीक है तो जो साइटोप्लाज्म हम लोगों को प्रोटोप्लास से मिल रहा हूं साइटोप्लाज्म को जो प्रो ठीक है अब यह क्यों डाल रहे हैं इस ट्रीटमेंट रेंडर्स दर प्रोटोप्लास्ट इनक्टिव एंद नॉन डिवाइड जिसकी वाज़े से क्या होगा जैसे हम x-ray और गामा रेस को अपने प्रोटोप्लास्ट में डालेंगे तो हमारा जो प्रोटोप्लास्ट है वह क्य भी जरूरी है कि जबूरी नंट टिवाइडिंग करना क्यों कि आप चाहते हैं कि आपका जैसा है वैसा रहे उसमें अगर लगाता से दिविजन होते रहेगा तो प्रोसेस नहीं हो पाएगी नुन से अच्छे से गामारेस जैसे हमने हमारे प्रोटोप्लास्म को दिया वह है इनक्टिव हो गया और नॉझ डिवाइदिक्स стट में चले गया लेकिन फिर भी उनका एक चीज़ जो काम का है वो है साइटोप्लाज्म वह प्रोटोप्लास्ट अपना साइटोप्लाज्म दे सकता है अच्छे से डोनेट कर सकता है अपना साइटोप्लाज्म को तो हमने उसे इनक्टिव करके नॉन डिवाइडिंग करके हमने उसके हमने उस जब सेकेंड क्या करेंगे नॉर्मल प्रोटोप्लास्ट के डिरेक्टली फ्यूस्ट विद इनुक्लेटिट प्रोटोप्लास्ट हमें क्या करना है एक नॉर्मल प्रोटोप्लास्ट को एक इनुक्लेटिट प्रोटोप्लास्ट के साथ फ्यूजन करवाना है इनुक्लेटिट can be isolated by high-speed centrifugation अब यह जो e-nucleated protoplast है अर्थात ऐसा protoplast जिसके अंदर से nucleus निकला हो नुकलेस वो कैसे निकालेंगे हम लोग nucleus कैसे निकालेंगे हम लोग निकालेंगे centrifugation के द्वारा ठीक है centrifugation करेंगे जिसके द्वारा हम लोग हमारे प्रोटोप्लास से उसके nucleus को अलग कर लेंगे जिससे वो e-nucleated protoplast कर लाएगा ठीक है थाड़ चीज प्रोटोप्लास्ट इनक्टिवेटेड बाइ metabolic inhibitor such as idoacetyट ढेव यह जो प्रोटोप्लास्ट है जिनका हमको cross कर दोनो प्रोटोप्लास्ट एक訴 नॉकलेंट और चुए वालबाला दोनों को हमको क्या करना है इनाक्टिव करना है तो इनाक्टिव करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कुछ metabolic inhibitor डालेंगे इनिवीटर मतलब जो रोकता है रेजिस्ट करता है तो कुछ metabolic अवरोधक जो है हम वो डालेंगे metabolic inhibitor मतलब metabolic आपके अवरोधक अवरोधक डालेंगे कारे करने को लेकर जो तो किसको यूज करेंगे metabolic inhibitor के रूप में तो usually आपका iodoacetate यूज किया जाता है ठीक है अब इन प्रैक्टिस iodoacetate-futed protoplast are fused with x-rays irradiated protoplast for more efficient formation of cybrids अब आपने iodoacetate भी यूज कर लिया अब जो बचे कुछे जो और activities हो रही थी आपके protoplast के अंदर वो भी inactive हो गई पहले तो आपने किया कि एक्स रे दिया गामा रे दिया और उसे inactive करके non-dividing state में ला लिया अब आप क्या किये inucleated करना है मतब nucleus को निकालना है उसके लिए आप centrifuge किये centrifuge करने के बाद आप अपने protoplast में metabolic inhibitor मेटाबोलिक अवरोधक डालेंगे जो आपका क्या सब्सक्राइगा क्या चीज को यूज करेंगे आयोडो acetate को यूज कर सकते हैं अब क्या करेंगे आप आयोडो acetate जैसे यूज करेंगे तो यह एक तो metabolic inhibitor रहते हैं तो यह पूरी कार्यों को रोग देते हैं प्रोटोप्लास में जो कारें चलता रहते हैं उनको फाम कर देते हैं रोग देते हैं उसके बाद क्या होगा रोग देने के बाद ताकि जो आपका प्रोटोप्लास्ट वो इनक्टिव रहेगा अगर वो कारे करता रहेगा तो वो अपना जूड़ने का कारे अच्छे से नहीं कर पाएगा फ्यूज नहीं हो पाएगा लेकिन अगर हम उसे ऐसे स्टेश में लादे जिसमें वो इनक्टिव हो जाए बहुत तो आप हमारे पास एक नूक्लेटेड भी है नॉर्माल वाला भी है दोनों एक ट्री नाक्टिव फॉर्म में अब हम क्या करेंगे दोनों को फ्यूज करवाएंगे दोनों फ्यूज हुए फ़ल्स रुप क्या बना नहीं जो प्रोटोप्लास्ट बना वो बना आपका है तो इस प्रकार से आपको शॉय Mode का निर्मान हो रहा है य। निर्मान हो रहा है जो कुछिद की मान राना होगो है तो और रावे मैं अर्छल में नर्मार्यज पूस्ट की निर्मान हो रहा है तो उस protoplast के nucleus को निकालने के लिए आप क्या करेंगे उस protoplast का बारबर centrifugation की process करेंगे जिससे उसका nucleus जो है वो separate हो जाए और हमारे पास सिफ protoplast ही रह जाए अब उसके बाद 3 सरे नंबर पर हम क्या करेंगे protoplast में metabolic inhibitor जैसे की iodoyacetate डालेंगे ताकि iodoyacetate जो है वो क्या करें आपका metabolic inhibitor की जैसे कारी करें और जो भी उपापचे की क्रिया है जो metabolic activity है उसको रोके protoplast में ताकि उस समय हम fuse करा सकें दोनों protoplast को ठीक है तो यह था आपका साइबरिट बनने की प्रक्रिया एक साइबरिट कैसे बना करके है अब हम लोग कुछ applications देखेंगे कि क्या क्या application होते हैं एक सबसे पहले तो हम application देखेंगे । इस पर सबसे पहला जो application है आप लोगों की अनतर गर्शाफम भीखेंगे whistle disease resistance disease resistance मि Seella several inter- specific and inter-generic hybrids मि इसी disease resistance have been created many disease resistance genes tobacco mosaic virus potato virus club rod disease that could be successful transferred from one species to another resistance has been introduced in for the tomato against disease such as TMV spotted wild wild virus and insect pets अब मान लीजिए आपके पस दो पॉद ही है यह टामाटर का पॉद है जिसमें आपका बीमारी नहीं लगता है और यह आपका तो बैको का प्लांट है जिसमें बीमारी लगती है तो आप क्या करेंगे आप सुमाटिक हैब्रिड़ेसिन का यूज करके इनका इसका और इसका प्रोटोप्लास को मिक्स करके क्या करेंगे करने से इसके process में क्या है। वो जीन है जो की कैसा है बिमारी नहीं होने देता और इसके में वह protocol सो तो दोनों का मिला के जो फ्यूज क करा के नए अग in घो तो एसा जीन आ के रूप में कि बहुत ज्यादा थंड हो बहुत जदा सॉल्टी इंवर्मेंट बहुत जदा नमक वाल इंवर्मेंट या तो फिर फ्रॉस्टिंग माला हो गया हो तो फिर उसे भी सोमेटिक हईप्रिड़ेशन के द्वारा इंट्रोडिूस किया जा सकता है कि tolerance कितना है जैसे टमाठर का पौधा है वो इतने से कम temperature में नहीं रहता है दो डिगरी टमप्रेचर होता है तो नहीं रह पाता है तो उस प्लांट को tolerate करवाना सिखाना पड़ेगा सहन सकति उसकी बढ़हाने के लिए भी हम somatic hybridization करवा सकते हैं इसके बाद तीसरा जो है